बच्चा लोग, maths कोई रॉकेट टेक्नोलॉजी नहीं है, ये simple application of common sense है। और अगर आपके पास कॉमन सेंस है तो यूज़ करिए और maths को एंजॉय करिए।
देखो बेटा, हम लोग सेट की बात करने जा रहे हैं एंड टू दी पॉइंट जो सीरीज है उसमें जो भी थ्योरेटिकल पोर्शन है किसी भी चैप्टर का, हम लोग उसकी चर्चा करेंगे। We start with the first chapter set. आपको पता है set is the well defined collection of objects. Well defined आपको पहले से पता है कि वेल डिफाइंड किसको बोलते हैं। अगर हम कहते हैं A is equal to A E I O U, मतलब क्या है, ये वॉवेल्स है, ये वेल डिफाइंड है। तो उस केस में हम कहते हैं कि ये सेट है, A is a set. Sets जो है वो डिनोट किया जाता है कैपिटल लेटर से। कैसे हम यूज करते हैं, we use capital letters and written in curly brackets, आप इसमें लिखते हो। इसके बाद ये जो हमारे पास है सेट के अंदर, इन सबको हम क्या बोलते हैं, हम बोलते हैं कि ये एलिमेंट्स हैं। ये क्या हो गए बच्चे, एलिमेंट्स हो गए। अब अगर आप कहते हो कि E is the element of A, या तो हम कहते हैं E is the element, epsilon हो गया ये वर्ड। ये क्या हुआ, इसको हम बोलते हैं कि ये एप्सिलॉन है। तो E is the element of A, तो जो उसके अंदर रहेगा उसको हम ये लिखेंगे। और अगर कोई कहता है भाई P, तो हम कहते हैं P is not element of A. क्या हम बोलते हैं, E is the element of A या E belongs to A, ये भी बोल सकते हो। And P is not element of A या P does not belong to A. अब देखो हमारे पास होता है कि हम कैसे सेट को रिप्रेजेंट करते हैं। तो देयर आर टू मेथड्स। पहला है हम बोलते हैं रोस्टर मेथड या टेबुलर फॉर्म। इसमें हम ऑब्जेक्ट्स को लिख देते हैं, बीच बीच में हम कामा दे देते हैं, जैसे हमने अभी बताया था A is equal to A E I O U, ठीक है। तो ये तो हो गया साहब। लेकिन अगर सेट बिल्डर फॉर्म है या इसको हम रूल मेथड भी कहते हैं, तो इसमें हम एक रिप्रेजेंटेटिव को लाते हैं। हम कहते हैं भाई ये एक्स हो गया सच दैट, अब इसके साथ हम वो एट्रीब्यूट, वो क्वालिटी हम उसमें डाल देते हैं ताकि सब कवर हो जाए। जैसे आपने कह दिया X is a vowel of English alphabet, well defined है, तो उस केस में क्या क्या हो जाएगा, आपको इतना कहने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट हो जाएगा ए ई आई ओ यू। इसी तरह से अगर आप लिखते हो 1 4 9 16 25, तो इसको आप क्या लिख सकते हो, लिख सकते हो B is equal to x such that x equal to n square where n is a natural number and less than or equal to 5। आप ये भी कह सकते थे कि where n is equal to 1 2 3 4 5। Clear हो गया बात। अब देखिए डिफरेंट टाइप्स ऑफ sets जो है, पहले सबसे इंपॉर्टेंट जो होता है वो होता है एम्प्टी सेट। एम्प्टी सेट मतलब इसको हम एम्प्टी सेट भी बोलते हैं और इसको हम नल सेट भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, एम्प्टी सेट या नल सेट। इसका सिंबल क्या होता है बच्चों, फाई हम लिखते हैं, फाई होगा, और आप ऐसे भी कर सकते हो। इसका सबसे बढ़िया एग्जाम्पल है x x a natural number and x is less than 1। हमें पता है कि 1 से छोटा कोई नेचुरल नंबर होता ही नहीं है, कंट्राडिक्ट हो जाएगा, उसको हम बोलते हैं नेचुरल नंबर।
मतलब उसको हमने क्या बोल दिया, that is the empty set. अब दूसरा देखो, ये सिंगलटन सेट पेयर सेट आपके ncert में नहीं दिया है, लेकिन आप जान के रखिए सिंगलटन सेट जिसमें एक एलिमेंट होता है, पेयर सेट जिसमें दो एलिमेंट होता है। लेकिन एक बहुत इंपॉर्टेंट सेट होता है वो फाइनाइट सेट। फाइनाइट सेट मतलब क्या, डेफिनिट। जैसे आपने कह दिया डेफिनिट नंबर ऑफ एलिमेंट्स, जैसे आप कहते हो कि P is equal to X that X, X is a letter of English alphabet, तुमको पता है उसमें 26 लेटर होंगे। या आप जिस स्कूल में पढ़ते हो X is that X is the student of school X, तो जितने बच्चे होंगे उन, उतना उसमें क्या हो गया, वो डेफिनेट हो गया। Otherwise it is known as indefinite, that is what it is known as infinite set. यानी क्या हो गया, when the number of elements is indefinite then we say that the set is infinite set. तो इक्वल sets क्या होते हैं, हम कहते हैं कि two sets are said to be equal sets if, equal sets if they have the same elements, exactly the same elements. जैसे हमने यहाँ कह दिया कि भाई हमारे पास एक set A is equal to है 1 2 3 4 एंड सेट बी को हम कहते हैं 4 3 1 2। ऑर्डर कुछ भी हो लेकिन एग्जैक्टली द सेम एलिमेंट हो गया, तो हमने कह दिया कि A is equal to B। तो हमने क्या बोला, exactly same elements should be there. लेकिन अगर आपको, आप ध्यान से देखिए, अब इसमें हम एक दूसरी चीज भी सीख जा रहे हैं कि X है that X letter of the word follow, इसका मतलब क्या हुआ जी कि इसके क्या क्या हो गया, F हो गया, L हो गया, O हो गया एंड W हो गया। ये क्या हो गया, सेट हो गया। ये तो सेट बिल्डर फॉर्म हो गया और ये टेबुलर फॉर्म हो गया। अगर हम B की बात करते हैं तो इसमें क्या होगा, W होगा, O होगा, L होगा एंड F होगा। देखिए वही चार है, W O L F इसमें भी है, इसमें भी हो गया। लेकिन अगर आप इसको टेबुलर फॉर्म में लिखते हैं तो यहाँ पर क्या होगा, F, उसके बाद फिर क्या होगा, O, फिर उसके बाद क्या होगा, L, फिर उसके क्या होगा, W। यानी एक ही सेट में अगर कोई एलिमेंट एक से अधिक बार आता है तो हम उसको एक बार ही लिखते हैं और उसके ऑर्डर का हम इस पर असर नहीं पड़ता है। मतलब आप आगे पीछे कहीं भी हो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, उसको हम सेट ही बोलेंगे। तो ये तीनों sets, यानी इस सेट में क्या हो गया बच्चों, A is equal to B is equal to C। समझ में आ रही बात? Means if an element is repeated n number of times we write only once. The second, the order is not taken to consideration while considering the sets. तो इस तरह से हमने कह दिया इक्वल sets हो। देखिए जहां हम स्टार देते हैं वो आप ncert के बियॉन्ड जाएंगे। Two sets are said to be equivalent sets if number of elements of two sets are equal. याद रखिएगा वहां हमने कहा था एग्जैक्टली नंबर, एग्जैक्टली एलिमेंट्स होने चाहिए, एग्जैक्टली द सेम एलिमेंट्स। यहां कह रहा हूं उनके नंबर बराबर होने चाहिए। जैसे अगर एक सेट है इसमें चार एलिमेंट्स है, 1 2 3 4, बी है अल्फा बीटा गामा डेल्टा, वहां भी चार है, यहाँ चार है, तो हम कह देंगे कि ये दोनों जो हैं वो इक्विवेलेंट sets हैं। तो इससे एक बात निकल के आई क्या, कि two equal sets are always equivalent.
दो इक्वल sets हमेशा क्या होंगे? इक्वलेंट होंगे, बट नॉट द कन्वर्स। हमेशा दो इक्वलेंट sets इक्वल sets नहीं होंगे। नोटे, हम कहते हैं कि सबसेट क्या होता है? हम कहते हैं कि if all the elements of a set A are present in set B, that is set B contains all the elements of set A, then we say that A is the subset of set B. ऐसे ही इसको डिनोट भी करते हैं। हालांकि लोग इसको ऐसे भी लिखते हैं B is the super set of set A, ये भी कर सकते हैं। दूसरी बात, प्रॉपर सबसेट, फिर हम आपको ncert के बियॉन्ड ले चलते हैं। हम कहते हैं प्रॉपर सेट क्या होता है? हमने कहा प्रॉपर सबसेट होता है कि अगर A is said to be a proper subset, ध्यान रखिएगा इक्वलिटी साइन इसमें नहीं है, तो proper subset if A is the subset of B but B is not subset of A, यानी all the elements of set A are contained by set B but there exists at least one element in set B which is not present in set B. मतलब B जो है वो A से हर हालत में बड़ा ही होगा, एक ही एक्स्ट्रा एलिमेंट होगा लेकिन वो बड़ा होगा, इसलिए हम उसको क्या बोलते हैं? प्रॉपर सबसेट बोलते हैं। अब इसमें एक नोट देख लीजिए, मैं फिर उसको ले चलता हूं स्टार मार्क करके। नोट क्या है कि a set, a set with n elements, याद रखिएगा elements has 2 to the power n subsets। किसी भी सेट के अगर हमारे पास में n एलिमेंट हैं तो उसके नंबर ऑफ सबसेट्स कितने होंगे? 2 टू द पावर n होंगे। वो हम लोग अभी अब जस्ट देखेंगे। देखिए फिर हम आपको ncert के बियॉन्ड ले चलते हैं। पावर सेट, पावर सेट हम क्या करते हैं? Set of all the subsets of a set is known as what? Power set, and it is denoted by P A R two to the power A. एक एग्जाम्पल है, अगर ए का मान ए बी सी है तो पी ए पावर सेट में क्या-क्या इसके सबसेट हो सकते हैं, याद रखिएगा। एक नोट कहीं कर लीजिएगा कि null set is the subset of every set, and हमने क्या बताया, null set is the subset of every set and set is the subset of any set is the subset of itself. ये दोनों पॉइंट हमेशा याद रखिएगा। तो आपने कहा पहले क्या होगा, नल सेट हो गया, फिर एक एक एलिमेंट वाले क्या होंगे, ए होगा, बी होगा, सी, ये तीन सबसेट हो गए। फिर दो दो वाला क्या होगा, ए बी होगा, ए सी होगा और बी सी होगा, और फिर लास्ट में क्या हो गया, ए बी सी। यानी आपने कह दिया कि अगर हमारे पास तीन थे तो टोटल नंबर ऑफ सबसेट्स कितने हो जाएंगे, two to the power three into eight, that is two to the power three is equal to eight. एक चीज आप नोट कर लीजिएगा, हालांकि cbse के ncert में नहीं दिया हुआ है, कि अगर हमारे पास हम कहते हैं कि x is the element of P A, याद रखिएगा अगर x जो है वो पावर सेट का एलिमेंट है, क्योंकि देखिए अंदर इसके जितने हैं सब क्या है, एलिमेंट्स नहीं है, सेट है। तो हम कहते हैं कि कोई एक सेट जो है वो पावर सेट का क्या है, पावर सेट का एलिमेंट है। तो इसका मतलब ये हुआ कि x will be the subset of A। बस ये ध्यान रखने की बात है। जैसे देखो ये सभी क्या हैं, ये सभी sets हैं, लेकिन ये किसके एलिमेंट हैं, पावर सेट के। लेकिन ये जितना भी सबसेट दिया हुआ है सब किसका सबसेट है, सेट ए का। तो वही मैं लिख रहा हूं कि x belongs to power set of A implies that x is the subset of A. बेटा हम जब ऑपरेशंस ऑन sets की बात करते हैं तो सबसे पहले हम बात करते हैं यूनियन ऑफ sets. हमारे पास अगर दो सेट ए और बी हैं तो हम कहते हैं कि ए यूनियन बी का मान क्या होता है, the elements which are present either in A or in B or in both, क्योंकि कॉमन सेंस की बात है कि उसमें हो जाएगा। तो हमने कह दिया कि इसको अगर डिफाइन करना चाहते हो तो ऐसे भी कह सकते हो, या तो आप लिखो कि A union B consist of the elements of set A और सेट बी, दैट्स ऑल। या आप अगर सिंबॉलिक फॉर्म में करना चाहोगे तो लिखोगे x such that x element of A और x element of B. Though Venn diagram has been removed, but you should always have this one कि इसको हम बोलते हैं यूनिवर्सल सेट है, ये सेट ए है और बी है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, ये हमारे पास ए यूनियन बी है। क्लियर है? इसी तरह से अगर हम इंटरसेक्शन की बात करते हैं तो हम कहते हैं कि A intersection B or intersection of two sets is the set which consists of the common elements of set A and B, यानी A और B जो दोनों में होगा, जो दोनों में कॉमन होगा। यहाँ देखो ये जो कॉमन एलिमेंट है तो हम लिखते हैं x such that x element of A and x is element of B। याद रखो यहाँ वर्ड होता है एंड और यहाँ होता है क्या, आर। ये दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। अब देखो बेटा आपको निकालना है डिफरेंस ऑफ टू sets. अगर दो sets का डिफरेंस निकालना है तो हम कहते हैं x such that x element of A and x is not element of B, यानी the set consists of all those elements of A excluding the elements of set B। ये भी लिख सकते थे या आप ये लिख सकते हो। अगर इसको आप वेन डायग्राम से देखते हो तो कहते हो देखो भाई ये पूरा सेट ए है, ये बी है, तो ये हमारा क्या रिप्रेजेंट करता है, ये रिप्रेजेंट करता है ए माइनस बी, यानी जो इसमें एलिमेंट बी का होगा उसको छोड़ना पड़ेगा। अब देखो अगर बाई चांस कहता कि भाई बी माइनस ए, तो बी माइनस ए ये वाला पोर्शन हो जाता, समझ में आ रही बात। अब कंप्लीमेंट ऑफ ए सेट क्या होता है, कंप्लीमेंट ऑफ ए सेट होता है, हम कहते हैं कि यूनिवर्सल सेट माइनस ए, अगर ए है तो यूनिवर्सल सेट में से जो भी एलिमेंट बच जाता है ए के अलावा उसको हम क्या बोलेंगे, the set which consist और contains all the elements excluding the elements of set A. तो उसको हम बोलते हैं, ऐसे डिफाइन करोगे। अच्छा, इसके तीन सिंबल हैं, A to the power C कर दो, ए बार कर दो, ए डैश कर दो, x है that x element of U and x is not element of A. एक एग्जाम्पल देखो, अगर मान लो कि तुम्हारे पास यूनिवर्सल सेट है 1 2 3 4 5 6 7, ए का मान है 1 2 3, बी का मान 3 4 7 है, तो ए यूनियन बी का मान क्या होगा? हम कहते हैं इसके दोनों के एलिमेंट होंगे को इंक्लूड करना है, तो हमारे पास क्या हो गया, 1 2 3 हो गया, 3 पहले से आ गया, 4 7 आ गया। यानी अगर आप इसको डायग्राम से देखते हो तो ये वाला क्या हो गया, ये हो गया A union B. A intersection B में जो दोनों में कॉमन है तो कॉमन एलिमेंट इसमें क्या है, 3 है, तो हमने कह दिया 3 हो गया, यानी आपका ये वाला हो गया, ये हो गया आपका क्या हो गया जी, ए इंटरसेक्शन बी। अगर आप ए माइनस बी कहते हो तो ए माइनस बी मतलब क्या हुआ कि इसमें जो जो कॉमन इसको छोड़ दोगे और जो ए में बच गया, क्या बच गया बच्चों, 1 2, तो हमने क्या लिख दिया 1 2। लेकिन अगर बी में से ए को घटाते हो तो जो कॉमन है उसको छोड़ करके क्या होगा, 4 7, तो हमने कह दिया बी माइनस ए, यानी ए माइनस बी अगर आप कहते हो तो ये वाला हो गया आपका ए माइनस बी और ये वाला क्या हो जाएगा, ये होगा बी माइनस ए। और अगर आपको कंप्लीमेंट ऑफ अ सेट निकालना है तो हम कहते हैं universal set minus A. A क्या था, 1 2 3, 1 2 3 को कहाँ से घटाना है, सब्ट्रैक्ट करना है 1 2 3 4 5 6 7 से, तो हमने उसको सब्ट्रैक्ट कर दिया, मतलब क्या, इसको छोड़ दिया तो क्या बच गया, 4 5 6। यानी इसको छोड़ करके, ये ए को छोड़ करके, याद रखिए हम कह रहे हैं ए को छोड़ करके, इसमें it has got nothing to do कि बी में क्या है सी में क्या है, ए को छोड़ करके जो बच गया वो क्या है, ए डैश है। So this is the example of A union B, A intersection B, A minus B and A dash. देखिए दो बहुत इंपॉर्टेंट हैं डी मॉर्गन्स लॉ, जिसको हम बोलते हैं De Morgan's law of complement of union of two sets. क्या बोलेंगे, De Morgan's law of complement of union of two sets क्या होता है बेटा, अगर यूनियन है तो इंटरसेक्शन होगा, इंटरसेक्शन है तो यूनियन हो जाएगा, यानी A union B dash equal to होगा A dash intersection B dash, और ए इंटरसेक्शन बी डैश की वैल्यू क्या हो जाएगी, A dash union B dash. Example देख लो, 1 2 3 4 5 6, ए का मान 1 2 3, बी का मान 3 4, तो ए यूनियन बी का मान क्या होगा, ए यूनियन बी का मान होगा 1 2 3 4 हो गया। ए यूनियन बी का डैश कितना होगा, तो A 1 2 3 4 should be left out from कहाँ, यूनिवर्सल सेट, तो कितना हो गया, 5 6 हो गया। ए डैश निकालना चाहते हो, that is complement of A, तो क्या होगा, union that is universal set minus A. याद रखो ये यूनिवर्सल सेट है, that is 4 5 6, 1 2 3 4, I am sorry one two three है, वन टू थ्री को इसमें छोड़ दोगे तो हो गया four five six. B dash निकालोगे तो थ्री फोर छोड़ दोगे तो वन टू फाइव सिक्स हो गया। इन दोनों का अगर इंटरसेक्शन निकालते हो तो जो दोनों में कॉमन है, कॉमन क्या है? फाइव सिक्स, तो आपने कहा A dash intersection B dash equal to how much, five six. और देखो दोनों बराबर हो गए, ए यूनियन बी का होल डैश इक्वल टू हो गया A dash intersection B dash. इसी तरह से जो सेकेंड वाला है वो भी आप कर सकते हो। क्या करोगे, ए इंटरसेक्शन बी का whole dash should be equal to A dash union B dash. बेटा कुछ ऐसे रिजल्ट्स हैं, फिर हम आपको ncert के बियॉन्ड ले चलते हैं। पहली बात तो ये है कि ए डैश का डैश इक्वल टू ए होता है, इसको हम बोलते हैं complement of complement of a set is the set itself. सीधी सी बात है, मान लो कि वन टू थ्री फोर फाइव है, ए का मान वन टू थ्री है तो बी का मान फोर फाइव हो, दैट इज ए डैश का मान फोर फाइव होगा, फिर ए डैश का डैश निकाल फिर वन टू थ्री हो जाएगा। वही हम कहते हैं complement of complement of a set is the set itself. किसी सेट का कंप्लीमेंट का कंप्लीमेंट निकालोगे तो वही सेट आ जाएगा, पहला हो गया। दूसरा है कि अगर हमारे पास ए माइनस, याद रखो ये डी मॉर्गन्स लॉ का सेकेंड फॉर्म है, जो नाम लेके हम आपको नहीं बता रहे हैं, बस वो रिजल्ट बता दे रहे हैं कि A minus B union C की वैल्यू होती है ए माइनस बी यूनियन है तो इंटरसेक्शन ए माइनस सी। इसी तरह से अगर आपके पास A minus B intersection C है तो इसको हम लिखेंगे ए माइनस बी और इंटरसेक्शन तो क्या होगा बच्चों, यूनियन ए माइनस सी। और एक और होता है ए माइनस बी को हम बोलते हैं ए इंटरसेक्शन बी डैश। बेटा जो आप इंटरवल्स की बात करते हो तो ये इंटरवल्स आपको बार बार मिलेंगे। पहला है क्लोज्ड इंटरवल, इसको हम क्या बोलते हैं, this is closed interval. Closed interval में क्या होता है कि अगर हमारे पास इस तरह का इंटरवल दिया हुआ है, इसका मतलब कि इसके बीच का जो भी नंबर होगा वो ए से लेकर के बी तक, यानी ए और बी उसमें इंक्लूड हो जाता है। आप इसको अगर लाइन पर इसको ग्राफ खींचते हो तो आप कहते हो कि ये जो दोनों पॉइंट ए और बी दोनों इंक्लूड हो गए और यहाँ से यहाँ तक पूरा हो गया। ये क्या है, रियल लाइन है। रियल लाइन क्या हो गया, ये प्लस इन्फिनिटी हो गया, ये प्लस इन्फिनिटी हो गया और उधर क्या हो गया, माइनस इन्फिनिटी हो गया। दूसरा, अगर ये क्लोज्ड ओपन है, इसको हम क्या बोलेंगे, क्लोज्ड ओपन। तो भाई देखो जहां क्लोज्ड होगा वहां इक्वल हो जाएगा, यानी ये इंक्लूड हो जाएगा और ये इंक्लूड नहीं होगा। अगर ये ओपन क्लोज्ड है तो इसका मतलब कि ये इंक्लूड हो जाएगा, ये, ये इंक्लूड नहीं होगा, बाकी यहां से यहां तक रहेगा। और अगर ये ओपन इंटरवल है तो ए और बी, ए और बी, ये ए है ये बी है, तो ए और बी इंक्लूड नहीं होंगे, लेकिन बीच वाला सब होगा। जैसे मान लो कहते हो कि हमारे पास ये थ्री और सेवन है, तो थ्री सेवन नहीं होगा, क्या होगा, थ्री सेवन के बीच में जितना नंबर सब होगा थ्री सेवन को छोड़कर, और ये नंबर लाइन पर हो गया। तो ये हमने पर, हालांकि जो आप ओपन इंटरवल यूज करते हो इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, ओपन इंटरवल ऐसे भी लिखता है लोग, ठीक है। तो ये सब दिस इज सम, इस तरह से हम लोगों ने क्या देख लिया, हमने sets से जितनी भी रिलेटेड चीजें हुई, हमने इसीलिए एक सीरीज बताया कि भाई ये टू द पॉइंट है। To the point in the sense कि जो भी आपको sets में पढ़ना है, जो आपको फंडामेंटली जानकारी चाहिए, वो हमने आपको सब बता दिया। अब आप जब भी कुछ पढ़ेंगे तो ऐसा नहीं होगा कि आपको समझ में नहीं आएगा। At least the basic concepts have been explained thoroughly here. So wish you all the best.